हाय गाइस, आज जो आप टॉपिक सीखने जा रहे हैं मेरे साथ वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। इस टॉपिक का नाम है Journal. देखो अब होता क्या है बेसिकली अकाउंट्स के अंदर, आपके पास कुछ ट्रांजैक्शंस आएंगी, ठीक है। जब आपके पास ट्रांजैक्शंस आती हैं तो या तो वो ट्रांजैक्शंस मॉनेटरी होती हैं, मॉनेटरी मतलब रुपीज और पैसे में होती है, और या फिर वो नॉन मॉनेटरी ट्रांजैक्शन होती है। तो हम नॉन मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस को बुक्स में रिकॉर्ड नहीं करते, बुक्स मतलब अकाउंट्स में रिकॉर्ड नहीं करते, सिर्फ जो ट्रांजैक्शन मॉनेटरी होती है उनको बुक्स में रिकॉर्ड करते हैं। अब कैसे करते हैं, सबसे पहले हम बनाते हैं Journal, जो आज हम सीखने जा रहे हैं, ठीक है। ऑब्वियसली एक वीडियो में तो होगा नहीं, नंबर ऑफ क्लासेस आपको चाहिए। Journal Journal के बाद हम जो सेकंड चीज इसमें बनाएंगे वो होगी हमारी सब्सिडरी बुक्स, सब्सिडरी बुक्स, और साथ में हम बनाएंगे लेजर, सब्सिडरी बुक्स और लेजर। इन दोनों को बनाने के बाद हम इनकी पोस्टिंग करेंगे ट्रायल बैलेंस के अंदर, ट्रायल बैलेंस के अंदर, और ट्रायल बैलेंस के बाद हम उससे बनाएंगे फाइनल अकाउंट्स, फाइनल अकाउंट्स या फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ठीक है। अब ये क्या होता है बेसिकली, ये बनाया जाता है फाइनल अकाउंट्स साल के एंड में, ईयर एंड में। अब ईयर एंड से क्या मतलब है, ईयर एंड हमारा या तो होता है थर्टी फर्स्ट मार्च को, ठीक है, या फिर हमारा ईयर एंड होगा थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर को, ठीक है। दो तरीके के ईयर होते हैं। अगर आपका फर्स्ट अप्रैल को ईयर शुरू हो रहा है तो थर्टी फर्स्ट मार्च को एंड होगा। That means आप हर फर्स्ट अप्रैल को अपनी नई बुक्स बनाओगे बिजनेस की और थर्टी फर्स्ट मार्च आते ही उन बुक्स को क्लोज कर दोगे। और जैसे ही आप बुक को क्लोज करोगे, थर्टी फर्स्ट मार्च को बुक को हम क्या करेंगे, क्लोज करेंगे, उस दिन हम बनाएंगे, उस ईयर एंड को बनाएंगे हम फाइनल अकाउंट्स, यानी बेसिकली बिजनेस का रिपोर्ट कार्ड बनाएंगे। और रिपोर्ट कार्ड में तो आपको पता ही है क्या आता है कि आपके कितने मार्क्स आए, आपकी कितनी परसेंटेज बनी, ऐसे ही बिजनेस का कितना प्रॉफिट हुआ, कितना लॉस हुआ। सिमिलरली अगर आपने अपना अकाउंटिंग ईयर फर्स्ट जनवरी को स्टार्ट किया है तो आपका पूरा एक ईयर थर्टी फर्स्ट दिसंबर को खत्म होगा, ठीक है। If you are opting for this April to March वाला सेशन तो इसको बोलते हैं हम फाइनेंशियल ईयर, फाइनेंशियल ईयर। और अगर आप अपनी books January to December maintain करना चाहते हैं तो उसको कैलेंडर ईयर बोलते हैं। Normally by default financial year he opt किया जाता है, क्योंकि सभी बिजनेस थर्टी फर्स्ट मार्च को अगर बुक बंद करेंगे और आप भी अपनी बुक थर्टी फर्स्ट मार्च को बंद करोगे तो आप उसी दिन अपने बुक के रिजल्ट्स को, अपने बुक के प्रॉफिट को, अपने बिजनेस के प्रॉफिट और लॉस को दूसरे बिजनेस से कंपेयर कर सकते हो। अगर बाकी लोग कर रहे हैं थर्टी फर्स्ट मार्च को बंद और आप कर रहे हो थर्टी फर्स्ट दिसंबर को बंद, तो वो कंपैरिजन नहीं हो पाएगा, ठीक है। सो एनीवेज बुक्स को जब हम अकाउंट्स में मेंटेन करते हैं तो या तो हम कैलेंडर ईयर चुनते हैं या फिर हम फाइनेंशियल ईयर चुनते हैं। तो अब ये था पूरा स्टेप्स किस तरीके से हम अकाउंट्स को मेंटेन करते हैं, और उसका पहला स्टेप हमारा क्या था, Journal, जो हम आज के वीडियो में स्टार्ट करने वाले हैं।
गाइस, अब Journal जो हमारी होती है, ठीक है, वो है क्या बेसिकली? देखो, जैसे कि अगर आपको किसी के, सपोज किसी के या अपने घर में घुसना है, ठीक है, तो आपको क्या चाहिए? आपको चाहिए एक चाबी। अगर आपको एटीएम से पैसे निकालने हैं तो आपको चाहिए एटीएम का पिन। अगर आपको किसी ईमेल को खोलना है तो आपको चाहिए पासवर्ड। ऐसे ही अगर आपको बिजनेस के अकाउंट्स के अंदर घुसना है तो आपको चाहिए Journal. तो आपको Journal चाहिए होता है। हमें पता है चाबी कैसी दिखती है, हमें पता है पिन कैसा होता है, हमें पता है पासवर्ड कैसा होता है, लेकिन Journal कैसा होता है? देखो, Journal जो भी होता है वो इस फॉर्मेट में लिखा जाता है, डैश अकाउंट डेबिट। अकाउंट को ए ऑब्लिक सी लिखते हैं, डेबिट को डी आर लिखते हैं। डैश अकाउंट डेबिट टू, थोड़ा सा गैप छोड़ के टू डैश अकाउंट। ये Journal होती है। इस जगह एक नाम आ जाएगा, इस जगह एक आइटम आ जाएगा, इन दोनों जगह फिल इन द ब्लैंक को हम भर देंगे तो हमारी Journal बन जाएगी। अब बनाते कैसे हैं, कैसी दिखती है, चलो let's start this topic. Guys, Journal को बनाने के लिए जब हम सीख रहे हैं Journal कैसे बनता है, इसको बनाने की दो approach होती है, ठीक है। बहुत ध्यान सुनिएगा, एक एक चीज आपको आनी चाहिए। There are two approach for dealing in Journal. One is traditional approach, traditional, the other one is modern approach, ठीक है। Traditional approach 99% आपके काम आएगी और हम वहीं से स्टार्ट कर रहे हैं, modern approach को हम बाद में करेंगे, ठीक है। Traditional approach को हम three golden rules of accounts के नाम से भी जानते हैं। Three golden rules of accounts. अब ये तीन Golden rules हो हैं कौन से, कौन कौन से तीन Golden rules हैं, पहले हम इनके बारे में बात कर लेते हैं। हमारे जो तीन Golden rules हैं वो है पहला rule of personal account, second हमारा रूल है rule of real account, and third हमारा रूल है रूल ऑफ Nominal account. तो तीन रूल्स हैं जो आपको याद रखने हैं। Traditional approach के अंदर तीन रूल्स होते हैं जिनको थ्री Golden rules बोलते हैं। कौन कौन से रूल्स हो गए हमारे? Personal account, real account and nominal account. तो ये तीन रूल हो गए। अब रूल्स क्या हैं, हम रूल बाद में देखेंगे, ये तो नाम है इनके, ठीक है, personal account, ठीक है। अब हम देखेंगे कि ये रूल एप्लीकेबल कहां होते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, ध्यान से देखिएगा जो मैं आपको बताने जा रहा हूं, और कोई भी आप बुक में नहीं देखेंगे चीजें। Personal account का रूल वहां एप्लीकेबल होगा जहां भी कोई नाम आ जाए। क्या आ जाए? नाम आ जाए। जैसे अगर मैं बोलूं मुकेश अंबानी, अनिल अंबानी, तो ये एक नाम हो गया। और ऐसे ही मैं अगर बोलूं रिलायंस, तो ये भी एक नाम हो गया, ठीक है। मुकेश अंबानी ये नाम है एक नेचुरल नेम, तो उसको बोलते हैं नेचुरल पर्सन। क्या बोलते हैं? Natural person. और रिलायंस किसी बिजनेस का नाम है तो इसको बोलते हैं हम आर्टिफिशियल पर्सन। बेसिकली नेम दो तरीके से होंगे, या तो नेम होगा नेचुरल या नेम होगा आर्टिफिशियल। एक बार और देखते हैं। जैसे मैंने बोला गौरव सर, तो गौरव सर क्या है? एक नेचुरल इंसान का नाम है। लेकिन अगर मैं बोलूंगा कॉमर्स मंत्रा, तो कॉमर्स मंत्रा क्या है? कॉमर्स मंत्रा आर्टिफिशियल ही नाम है। तो कोई फर्क नहीं पड़ता, नाम होना चाहिए बॉस, नेचुरल नाम हो ठीक है, या फिर क्या हो, या आर्टिफिशियल नाम हो, आपको तो नाम दिख जाना चाहिए। जैसे ही नाम दिख जाए समझ लेना सर यहां नाम आ रहा है, यहां पर Personal Account का रूल लगेगा। ठीक है, Real Account का रूल कहां लगेगा? Real Account का रूल लगता है पहली बात चीजों में, थिंग्स में। कौन सी चीजें सर? बेटा वो चीजें जो तूने देखी हो। सर देखी हो मतलब हाँ तूने देखी हो अपनी लाइफ में और तू उन्हें वर्ड्स में एक्सप्लेन भी कर सकता है। ठीक है, जैसे, जैसे देख बेटा, तू कमरे में जहां बैठा है वहां पर ऊपर छत पे देख, एक फैन लगा हुआ है। हाँ सर लगा हुआ है। फैन एक चीज है, फैन तूने देखा है लाइफ में। फैन कैसा दिखता है शब्दों में एक्सप्लेन कर सकता है वर्ड्स में? हाँ सर कर सकते हैं। एक मशीन होती है जिसके तीन हाथ होते हैं, बिजली से चलती है, घूमती है और हवा देती है। हाँ ठीक है, बिल्कुल सही। तुम्हें एक्सप्लेन करके नहीं दिखाना, तुम्हें बस देखना है कि क्या वो चीज है, क्या तुमने देखी है, क्या तुम उसको एक्सप्लेन कर सकते हो। जैसे कि कार एक चीज है, तुमने देखी भी है और एक्सप्लेन भी कर सकते हो। जैसे कि मोबाइल, जैसे कि फर्नीचर, जैसे कि बिजनेस में जो गुड्स होते हैं जिस, जिसको, जिसमें बिजनेस डील करता है, जैसे कि कैश। कभी कैश देखा है आपने? हाँ बिल्कुल देखा है, गांधी जी की फोटो बनी होती है सर कागज के उसके ऊपर। तो बिल्कुल ये जितनी भी चीजें हैं जो हमने लाइफ में देखी हैं और हम एक्सप्लेन कर सकते हैं, इन पे हम Real Account का रूल लगाएंगे। ठीक है, अब आता है नॉमिनल। नॉमिनल के स्टार्टिंग के दो लेटर क्या बोल रहे हैं? ये बोल रहे हैं नो। इसका मतलब ना तो वो चीज है, ना हमने देखा है, ना हम उसे वर्ड्स में एक्सप्लेन कर सकते हैं। कैसे? देखो जरा ध्यान से। मान लो किसी के डैड जॉब करते हैं तो उनको सैलरी मिलती होगी। सैलरी दिखती कैसे? एक्सप्लेन करके दिखा। ये मत कहना सर नोटों का बंडल होता है, चेक में भी तो मिल सकती है। नहीं, और तू अगर कहेगा कि सर नोटों का बंडल होता है, मैं कहूंगा बेटा किराया कैसा दिखता है, रेंट, वो भी तो नोटों का बंडल ही होता है। मैं अगर बोलूंगा इलेक्ट्रिसिटी कैसी दिखती है, इलेक्ट्रिसिटी बिल, नहीं पता। मैं अगर तेरे को बोलूं वेजेस कैसा दिखता है, कमीशन कैसी दिखती है, इंटरेस्ट कैसा दिखता है, ये चीजें, ये ना तो नाम है ना हम इन्हें एक्सप्लेन कर सकते हैं। नाम होता तो Personal Account में चला जाता। अगर चीज है जिसको हम एक्सप्लेन कर सकते हैं तो Real में आ जाएगा, और ऐसा कुछ हो जो हम एक्सप्लेन नहीं कर सकते तो वो Nominal Account में आ जाएगा। ठीक है, अब चलते हैं इनके रूल्स को देख लेते हैं। तो Personal Account का रूल हमारा है डेबिट, डेबिट को डीआर लिखते हैं, debit the receiver, credit the giver, debit the receiver, credit the giver. हो सके तो लिखते लिखते जैसे मैं लिख रहा हूं वैसे वैसे याद कर लीजिए। Real Account जो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका रूल है डेबिट what comes in, क्योंकि चीजें है ना, चीजें या तो तुम खरीदते हो या बेचते हो, चीजें या तो तुम्हारे पास आती हैं या जाती हैं। Debit what comes in and credit if they goes out, what goes out. Debit in and credit out. और Nominal Account का रूल है debit all expenses and losses, credit all incomes and gains. तो बेटा ये हो गए हमारे तीन रूल्स। Personal Account का रूल मैंने बता दिया आपको, Real Account का रूल वो भी बता दिया, नॉमिनल का रूल भी बता दिया, कहां एप्लीकेबल होता है वो भी बता दिया। अब एक काम कर बच्चे, वीडियो को कर पॉज, इनको फटाफट लिख, आगे मत बढ़ना, लिख ले और जल्दी से इन तीनों रूल्स को याद कर ले, खासकर ये Real Account का रूल, क्योंकि ये सबसे ज्यादा काम आएगा। और जब याद हो जाए तो वीडियो को रिज्यूम कर, वापस स्टार्ट कर। I hope guys तुमने रूल्स को लिख लिया होगा और याद कर लिया होगा। अब हम Journal बनाना सीख रहे हैं, ठीक है। सबसे पहला ट्रांजैक्शन आपका आया कैश पेड टू राहुल। देखो कैश पे कर रहे हैं मतलब मॉनेटरी है, इसका कुछ ना कुछ अमाउंट है, ठीक है, because it has got an amount, तो इसका मतलब ये मॉनेटरी ट्रांजैक्शन हो गया। अब इस मॉनेटरी ट्रांजैक्शन को हमें लिखना है, Journal के रूप में लिखेंगे इसको अपन। अब इसका Journal बनाते कैसे हम वो देख रहे हैं। यहां लिखा हुआ है कैश पेड टू राहुल। हमेशा याद रखना Journal में कम से कम दो आइटम इन्वॉल्व होंगे। मैंने रफ कॉलम बनाया, आप भी ऐसे रफ कॉलम बनाएंगे और आप लिखेंगे दो आइटम। आप क्या ध्यान से देखो इस सेंटेंस के अंदर आप क्या दे रहे हो और किसको दे रहे हो, साफ पता लग जाएगा। सर हम कैश दे रहे हैं, ठीक है, और किसको दे रहे हैं, राहुल को दे रहे हैं। तो यहां जो दो आइटम इन्वॉल्व होंगे वो कौन कौन से होंगे, कैश और राहुल। ये हो गया हमारा पहला काम। पहले दो आइटम पिक करने हैं। दो आइटम पिक करने के बाद ये पहला काम हो गया। दो आइटम पिक करने के बाद दूसरा काम है इनके ऊपर रूल आइडेंटिफाई करो। जैसे राहुल एक नाम है तो उस पर Personal Account का रूल लगेगा। कैश कोई नाम नहीं है तो उस पर Personal नहीं लग सकता। कैश क्या कोई चीज है जो हमने देखी है और हम एक्सप्लेन कर सकते हैं? हाँ सर बिल्कुल, तो उस पर Real Account का रूल लगेगा। तो लो जी हो गया काम, दो बातें हो गई। और लास्ट तीन बातें, जब आपने दो रूल आइडेंटिफाई कर लिए किसी भी एक रूल को पकड़ ले। अगर फास्ट बनना है तो Real को पकड़ ले। मैंने पकड़ लिया रूल। Real का रूल क्या था? Real का रूल था debit what comes in and credit what goes out, ठीक है। और Real का रूल लग रहा है कैश के ऊपर। बस इतना सा देख के बता इस सेंटेंस के अंदर कैश आ रहा है या जा रहा है। कैश पेड टू राहुल, हम राहुल को पैसा दे रहे हैं तो कैश जा रहा है, और अगर कैश जाएगा तो उसको क्या करेगा, क्रेडिट करेगा। Anything which goes out needs to be credited. Cash जा रहा है तो हम उसको क्रेडिट करेंगे। अगर कैश क्रेडिट हो गया तो उसका मतलब राहुल को हमें डेबिट करना पड़ेगा, क्योंकि अकाउंट्स में एक होता है डेबिट और एक होता है क्रेडिट। तो कुल मिला के गाइस आपको तीन चीज चाहिए होती है Journal बनाने के लिए। पहले दो आइटम पिक करो, हमने दो आइटम पिक कर लिए, फिर उसके बाद उनके ऊपर रूल लगाओ, हमने उनके ऊपर रूल लगा लिया। Real को पकड़ो और Real के रूल के हिसाब से देख लो ये आ रहा है जा रहा है। सर कैश इस समय जा रहा है और जा रहा है तो हमने क्या किया, उसको क्रेडिट कर दिया। कैश हो गया क्रेडिट, ये हो गया डेबिट। अब बस हमारी जो Journal एंट्री है वो बना देंगे। कौन डेबिट हो रहा है? सर राहुल डेबिट हो रहा है, तो बेटा लिख दे यहां पर कैसे, राहुल, राहुल्स अकाउंट डेबिट। नाम के साथ में अकाउंट वर्ड नहीं लगाएंगे, और अगर लगाएंगे तो एपोस्ट्रोफी एस करके लगाएंगे, ठीक है। नाम के साथ में अकाउंट वर्ड नहीं लगाएंगे, और अगर लगाना होगा तो apostrophe S. Rahul's account debit, बिल्कुल सही। अब जिसको क्रेडिट कर रहे हैं उसको गंदे से बात करना है, बदतमीजी से। कैसे? तू करके, थोड़ा सा गैप छोड़ के ऐसे लिखो, टू कैश अकाउंट। क्रेडिट वाले को कभी भी क्रेडिट नहीं लिखते, टू करके लिखते हैं, टू कैश अकाउंट, और ये अमाउंट आ जाएगा 500 500। ठीक है, कंफ्यूज कोई दिक्कत नहीं, एक और देखते हैं, पक्के कर देंगे इसी वीडियो में। देखिए सेकंड हमारा ट्रांजैक्शन आ गया, हमें Journal बनाने के लिए कहा गया रिसीव्ड रेंट ग्यारह हजार रुपए। सबसे पहले दो आइटम रफ में पिक कर लो, हमें रेंट मिल रहा है, ठीक है, रेंट मिल रहा है। कैसे मिलेगा रेंट? जब हमें मिलेगा तो क्या मिलेगा? कपड़े मिलेंगे, अखबार मिलेगी, क्या मिलेगा? सामने वाला झप्पी देके चल जाएगा, सर पैसे मिलेंगे ना। तो रेंट और कैश दो आइटम हो गए, ठीक है, दो आइटम हमें पिक करने होते हैं सबसे पहले, रिसीव्ड रेंट में रेंट और कैश, ठीक है। अब इन पे रूल लगाओ, सर रेंट किसी का नाम तो हो नहीं सकता, रेंट दिखता कैसा है पता नहीं, तो इस पे लगेगा Nominal Account का रूल और कैश पे लगेगा Real Account का रूल। और हमें Real को पकड़ना है अगर फास्ट बनना है तो, तुम्हारी मर्जी है किसी को पकड़ो, लेकिन हम Real को पकड़ते हैं क्योंकि हम फास्ट बनते हैं, मैक्सिमम Journal में Real तो जरूर आता है, ठीक है, तो हम Real को पकड़ेंगे। अब बताओ Real के रूल के हिसाब से इस समय कैश आ रहा है या जा रहा है? रिसीव्ड रेंट, हमें किराया मिला है तो पैसा आएगा, आएगा तो डेबिट कर देंगे, रूल याद होना चाहिए, डेबिट what comes in, आ रहा है, ये डेबिट हो गया तो उसका मतलब रेंट को मुझे क्या करना पड़ेगा? क्रेडिट। अब Journal बनानी है, देखो पहले डेबिट कौन हुआ? सर कैश डेबिट हुआ, तो पहले हमेशा डेबिट वाले को लिखते हैं कैश। देखो मैंने आपको एक चीज बताई थी, आपका जो Journal का फॉर्मेट होता है ना कुछ ऐसा होता है, dash account debit to dash account. आप जिसको भी डेबिट कर रहे हो यहां लिख दो, जिसको भी क्रेडिट कर रहे हो यहां लिख दो। तो आप चेक करो आपने किसको डेबिट किया, सर हमने डेबिट किया है कैश को, तो यहां पर आ जाएगा कैश, कैश अकाउंट डेबिट। हमने क्रेडिट इसको किया रेंट को, तो यहां पर आ जाएगा रेंट। तो हमारी Journal क्या बन गई? हमारी Journal बन गई cash account debit to rent. थोड़ा और पक्का करते हैं, एक और देखते हैं, चलो देखो नंबर थर्ड, आपको बोलते हैं लेट से आप, आपको कहा गया पेड कमीशन रुपीस 900, आपने नौ सौ रुपये कमीशन दिया, दो आइटम पिक कर लो, आप क्या दे रहे हो कमीशन, कैसे दोगे? कैश की फॉर्म में, ठीक है, दो रूल आ गया, दो आइटम आ गए कमीशन और कैश। कमीशन पे कौन सा रूल लगेगा? नॉमिनल। कैश पे क्या लगेगा? Real. ये आपको सोचना है, ठीक है, मैं सिखा चुका आपको, ठीक है। अब Real का रूल हम लगाएंगे, हम तो Real को पकड़ेंगे, Real के हिसाब से देख लो कैश आ रहा है जा रहा है, पेड कमीशन सर जाएगा, जाएगा तो बेटा क्रेडिट हो जाएगा, क्योंकि रूल यही कहता है कि आ रहा है तो डेबिट, जा रहा है तो क्रेडिट। ये क्रेडिट हो गया तो डेबिट किसको करेगा? कमीशन को। अब जिसको भी डेबिट किया पहले उसको लिखना है, तो हमने कमीशन को डेबिट किया तो हम क्या लिखेंगे? कमीशन, कमीशन अकाउंट डेबिट, बिल्कुल सही है, कमीशन का अकाउंट डेबिट हुआ। और क्रेडिट कौन हुआ? कैश, तो उसको कैसे लिखेंगे? थोड़ा सा गैप छोड़ के टू कैश अकाउंट, ठीक है। और देखें, चल और देखते हैं बेटा, ये देख नंबर फोर्थ, मान ले मैंने बोला sold an old car for rupees fifty thousand. हमने हमारे, हमारे बिजनेस में एक पुरानी कार थी, ठीक है, बिजनेस की तो अकाउंट्स बना रहे हो, घर की बात ही थोड़ा ना हो रही है। एक पुरानी गाड़ी बेच दी, ठीक है। दो आइटम कौन कौन से हो गए यहाँ पर? आपने क्या बेची? कार बेची। कैसे बेची? पैसों में बेची सर, ठीक है। तो कार और कैश दो बातें आ गई यहाँ पर, दो आइटम आ गए। अब इन पर रूल लगाना है। क्या किसी पे Personal का रूल लगेगा? नहीं सर, ये नाम है ही नहीं। कार एक्सप्लेन कर सकते हैं, कैश एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो गाइस ध्यान से देखो, हमें हमेशा ये दोनों Real हैं, हम हमेशा Real को पकड़ते हैं, और अगर दोनों ही Real हो तो कैश को पकड़ना है। हमेशा Real को पकड़ो, दो Real हो तो कैश को पकड़ो। अब बताओ कैश आ रहा है या जा रहा है? कार बेची है सर, कैश आएगा, आएगा तो डेबिट हो जाएगा, यानी कार को क्रेडिट कर दो। कौन डेबिट हो रहा है? कैश। तो आप क्या लिखोगे? Cash account debit to car account. Old word लिखने की जरूरत नहीं है, ये नहीं लिखना अपने को ओल्ड कार, तो ये हमारा इसका आ गया, ठीक है। एक और देखें नंबर फाइव, अगर मैं बोलूं purchased, purchased building for rupees ten lakh, हमने दस लाख की एक बिल्डिंग खरीदी, ठीक है। तो हम यहां पर लिखेंगे दो आइटम, बिल्डिंग और कैश, ठीक है, बिल्डिंग और कैश। वैसे तो इतना बड़ा अमाउंट है, कैश में नहीं देते, चेक में देते हैं, लेकिन अभी, अभी आपके लेवल पर कैश में ही दिया है। बिल्डिंग Real, कैश भी Real, दोनों Real है तो किसको पकड़ेंगे? कैश को पकड़ेंगे। बताओ कैश आ रहा है जा रहा है? सर बिल्डिंग हमने खरीदी है, कैश जाएगा, जाएगा तो क्रेडिट हो जाएगा, इसका मतलब बिल्डिंग को हम डेबिट कर रहे हैं। किसको डेबिट कर रहे हो बेटा? बिल्डिंग को। तो यहां पर लिख दो building account debit to cash account, ठीक है। ये हो गई हमारी बेसिक वाली। अब थोड़ा सा स्टेप हम और आगे बढ़ते हैं। देखो अब मान लो आपको ट्रांजैक्शन दिया नंबर सिक्स, ठीक है, सिक्स ही होगा शायद। अगर मैंने आपको दिया purchased goods rupees one lakh, purchase goods rupees one lakh, दो आइटम आपको पिक करने हैं। आप कौन हो? आप एक बिजनेस हो और आप गुड्स खरीद रहे हो, ठीक है, आप बिजनेस हो ना तो उसी की तो अकाउंट बना रहे हो। आप क्या परचेज कर रहे हो? गुड्स। दूसरा आइटम कैश। रूल दोनों Real, दोनों Real है, कैश को पकड़ेंगे। कैश आ रहा है जा रहा है, परचेज गुड्स, कैश जा रहा है, जा रहा है तो क्रेडिट। सिंपल, आ रहा हो तो डेबिट, जा रहा हो तो क्रेडिट। ये क्रेडिट कर दिया तो उसको डेबिट कर दो। तो हम एंट्री बना लेते हैं यहां पर, मैं यहां लिख देता हूं goods account debit to cash account. खास बात, हर वर्ड का पहला अल्फाबेट हमेशा मैं कैपिटल लिखता हूं, आपको भी ध्यान रखना है कि हर वर्ड का हर हमेशा पहला अल्फाबेट कैपिटल आएगा, ठीक है, सीख लिया। लेकिन इस Journal में एक गड़बड़ है। क्या गड़बड़ है? जब हमने, जब हमने कार खरीदी थी तो हम कार, उसको कार लिखा था, बिल्डिंग खरीदी तो बिल्डिंग लिखा, फर्नीचर खरीदा तो फर्नीचर लिखा। लेकिन जब हम गुड्स खरीदते हैं तो उसको रफ में तो चलेगा, लेकिन एंट्री में गुड्स नहीं लिख सकते।
गुड्स को, गुड्स के लिए चार वर्ड बनाए गए हैं, आप वही लिखोगे, परचेज, सेल्स, परचेज रिटर्न या sales return. Purchase, sales, purchase return या सेल्स रिटर्न। क्योंकि आप परचेज कर रहे हो यहाँ पर, तो यहाँ गुड्स वर्ड हट जाएगा और उसकी जगह क्या आ जाएगा, उसकी जगह आ जाएगा परचेज अकाउंट डेबिट। ठीक है, एक और देखो, सपोज मैं यहीं पर आपको बोल दूँ sold goods for rupees ninety thousand. ठीक है, दो आइटम चुनने पहले, चलो पहले इनको एक बार मुझे थोड़ी सी जगह चाहिए, मैं इसको मिटा देता हूं। ठीक है, दो आइटम आपको चाहिए, आपने गुड्स बेचे हैं तो ठीक है, दो आइटम कौन से होंगे, हम गुड्स बेच रहे हैं सर, गुड्स और कैश। ठीक है, इस पे भी Real, इस पे भी Real, दोनों Real हैं तो कैश को पकड़ेंगे अपन। ठीक है, कैश को पकड़ लो, कैश आ रहा है जा रहा है सर, गुड्स बेच रहे हैं, पैसा आएगा, आएगा तो डेबिट, ये क्रेडिट हो जाएगा। यानी अभी मैं कैश को डेबिट कर रहा हूं तो मैं यहां लिखूंगा कैश अकाउंट डेबिट, थोड़ा सा स्पेस छोड़ के to goods account. Sir goods यहां तक तो ठीक है, एंट्री में नहीं आएगा, बिल्कुल सही बेटा, गुड्स को कभी Journal में गुड्स नहीं लिखते, उसकी जगह क्या आएगा, आप बेच रहे हो तो यहां पर आ जाएगा सेल्स अकाउंट, सेल्स अकाउंट, और ये इसका अमाउंट हो जाएगा। ठीक है, चलो जी, ये हो गया हमारा ये चीज। अब जब हम कुछ आइटम चुनते हैं तो कुछ एक, कभी-कभी दिक्कत आती है। देखो कैसे, जब भी हम कुछ परचेज करते हैं, हम जब परचेज करेंगे या सेल करेंगे, हम तो बिजनेस है ना, जब भी हम माल खरीदते हैं बेचते हैं, कुछ भी खरीदते हैं बेचते हैं, तो हो सकता है कि हम पैसे दे के खरीदे बेचे, पैसे का लेन देन हो, या हो सकता है पैसे का लेन देन ना हो, उधार में हो। ठीक है, तो ये जानना बहुत जरूरी है। ये नहीं कि हर आइटम में कैश पकड़ लोगे तो कैसे पता लगेगा, कैसे पता लगेगा कि वो ट्रांजैक्शन कैश ट्रांजैक्शन है या वो ट्रांजैक्शन एक उधार वाली ट्रांजैक्शन है। तो इसके लिए मैंने एक मॉडल बनाया है, एक फॉर्मूला बनाया है, ध्यान से देखना। कैश क्रेडिट नेम नथिंग। जब भी कोई परचेज या सेल का, अभी देखना अभी समझ में आएगा, जब भी कोई परचेज या सेल का फंडा आए और आपको यह जानना हो कि वो ट्रांजैक्शन कैश ट्रांजैक्शन है या क्रेडिट ट्रांजैक्शन है, तो आपको इस, इस मॉडल को देखना है। जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूं, समझना ध्यान से। मान लो मैंने बोला आपको purchased goods from Ram rupees one thousand. हम यहां परचेज कर रहे हैं और हमें जानना है कि हमने ये, अ, क्रेडिट में परचेज किया है या कैश में। तो सबसे पहला, सबसे पहली चीज हमें देखना है कैश वर्ड। कैश वर्ड, क्या इस स्टेटमेंट में, इस सेंटेंस में कहीं कैश वर्ड आ रहा है? कहीं आपको दिख रहा है कैश में वर्ड? नहीं सर, यहां पर कहीं पे भी कैश नहीं लिखा। चलो सेकंड वर्ड पे जाओ, कहीं यहां क्रेडिट लिखा है, ऑन क्रेडिट? नहीं सर, वो भी नहीं लिखा। थर्ड, आगे बढ़ जाओ, नेम, क्या किसी का नाम आ रहा है? हाँ सर, नाम आ गया। तो बेटा अगर इनमें, इनमें से कुछ भी मैच हो जाता तो वो क्रेडिट ट्रांजेक्शन होती।
इसमें या इसमें से कुछ भी मैच हो जाएगा तो वो कैश ट्रांजैक्शन होगी। तो ये वाली जो है because name आ गया और ये शुरू की दो चीज मैच नहीं हो पाई थी इसके अंदर, तो ये नेम आने से क्रेडिट ट्रांजैक्शन हो गई। तो जब इसमें आइटम चुनेंगे तो यहां पर गुड्स और राम चुनेंगे, कैश नहीं चुनेंगे क्योंकि हमने उधार में खरीदा है। ठीक है, एक बार और देखो, थोड़ा पक्का करता हूं आपको। ठीक है, ये आगे जो मैं आपको अगली क्लास लूंगा उसमें काम आएगा ये वाला, अभी से आपको बिल्टअप करके दे रहा हूं, या असाइनमेंट आपको दूंगा तब आपको काम आएगा। सोल्ड गुड्स रुपीज वन थाउजेंड, जरा चेक करो इसमें हम बेच रहे हैं ना, चलो हम बेच रहे हैं तो ये क्या हो गया, ठीक है, हम बेच रहे हैं तो हम इसमें ये वाला रूल लगाएंगे। ठीक है, जरा चेक करें कि हम कैसे बेच रहे हैं। कैश वर्ड सर नहीं है, बिल्कुल नहीं है सर। क्रेडिट वर्ड सर नहीं लिखा। नेम सर नाम भी नहीं है, इसका मतलब नथिंग, कुछ मैच नहीं हुआ, और नथिंग इसका मतलब ये कैश ट्रांजैक्शन हो गया। तो यहां पर जब दो आइटम चुनेंगे तो वो कौन से होंगे, गुड्स और कैश। ठीक है, चलो जरा इसको मिटा दूं जो मैंने कट कर दिया आपके लिए, थोड़ा सा आपको अगर कॉपी करना होगा तो आप एटलीस्ट कॉपी कर पाओगे, पता लगा दिख नहीं रहा तुम्हें। ठीक है, अच्छा जैसे मान लो मैं ये वाला सेंटेंस दूं आपको, मान लो मैंने दे दिया sold goods to Sita in cash rupees five hundred. Sir cash word साफ लिखा है तो बेटा ठीक है, ये कैश ट्रांजैक्शन है, लड़ क्यों रहा है मेरे से। गुड्स और कैश, यानी यहां पर आप किसको बेच रहे हो वो इंपॉर्टेंट नहीं है, कुल मिला के आप गुड्स बेच रहे हो और आपके पास पैसा आ गया, यहां सीता का नाम नहीं आएगा। फिर आगे तो जर्नल बनानी है, सिंपल है, इस पे Real, इस पे Real, दोनों Real है, कैश को पकड़ेंगे, कैश क्या हुआ आ रहा है, आ रहा है तो डेबिट हो जाएगा, माल बेचा है ना आपने, कैश आएगा, ये क्रेडिट हो जाएगा, एंट्री हो जाएगी कैश अकाउंट डेबिट, और टू गुड्स की जगह टू सेल्स आ जाएगा। ठीक है, बाकी का अगले वीडियो या अगले क्लास में मिलेंगे।